हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। कभी कभी कुछ कुछ मूवीज देखते हो ना जो साइकोलॉजिकल थ्रिलर होती है और उसके बाद आप बोलते हो कि यार ये कैसी एंडिंग थी, ये तो बहुत ही एब्रप्ट तरीके की एंडिंग थी, इसका मतलब क्या है। और ऐसी एक मूवी है एलीन, जो कि Jio Cinema के प्लेटफॉर्म पे अभी रिलीज़ हुई है। वैसे तो 2023 की थी। जब मैं देखना शुरू हुआ तो बड़ा स्लो स्टार्ट हुआ, बड़ा ही लेजी आपको इन्वायरमेंट दिखा मैसाचुसेट का, और क्योंकि वो वहाँ पर ठंड वंड बहुत होती है तो उस तरीके की मतलब थोड़ी गुमनामियाँ भी हैं क्योंकि ज़्यादा लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, और वहाँ पर आपको कहानी नज़र आती है एलीन की। अब एलीन की ज़िंदगी जो है बड़ी मंडेन सी है, वो अपने अब्यूसिव फादर से थोड़ा सा अजीब से तरीके से रह रहे हैं दोनों। 1964 का दौर है, अब पुराना ज़माना है, कोई मोबाइल फ़ोन ज़्यादा नहीं है, पुरानी गाड़ियाँ हैं, और ये एक टीन प्रिजन के वहाँ पर कहीं हेल्पिंग हैंड करती है। अचानक से वहाँ पर एक लड़की आती है रिबेका, जो कि बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न है, बहुत ही ज़्यादा शार्प है, बहुत ही कीन आई रखती है और बड़ी फोकस्ड है। वो है Anne Hathaway, और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके की हॉट भी दिखती है यहाँ पर, जिसकी सारी अदाओं से जो एलीन है एक तरीके की इन्फैचुएट हो जाती है, अट्रैक्टेड हो जाती है। अब ये दोनों किसी तरीके से केस के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं जहाँ पर एक इंसान के ऊपर केस चल रहा होता है जो है ली। अब उसके अंदर क्या कुछ होता है ये ली के साथ और इनकी कहानी इसके अंदर कैसे इंडल्ज हो जाती है, वो एक इतना ज़्यादा मिस्टीरियस टर्न ले जाती है कि इसके अलावा मैंने आपको कुछ भी बताया तो आप बोलोगे कि यार सारा मज़ा ही किरकिरा हो गया। बट ये ली का जो केस है ये काफ़ी हद तक हेल्प करता है एलीन को अपने आप को पहचानने के लिए, और एंड होते होते जब ये ड्रामेटिक टर्न लेना शुरू कर देता है ली का केस, जब कंक्लूजन के ऊपर ही होता है, ये अचानक से मूवी एंड हो जाती है और you see Eileen just smiling and going away. तो आप बोलते हो कि यार ये हुआ क्या, इसका मतलब क्या है, और ये जो Anne Hathaway का कैरेक्टर है वो कहाँ गया। ये सारी जो बातें हैं ये हम अलग वीडियो के अंदर करेंगे। बट जिस तरीके से यहाँ पर डायरेक्शन हुई है, जिस तरीके से यहाँ पर धीरे धीरे एक सस्पेंसफुल माहौल बनाया गया है, मिस्टीरियस सा, स्टाइलिश सा, कलर ग्रेडिंग नेक्स्ट लेवल की यहाँ पर करी गई है, और जिस तरीके से यहाँ पर दोनों कैरेक्टर्स के एकदम कॉन्ट्रास्ट दिखाए गए हैं, but yet their core is the same, उनका जो कोर है वो एकदम सेम है। But the same time Anne Hathaway का और Thomasin Mckenzie का जो कैरेक्टर है यहाँ पर, जो मेन एलीन का कैरेक्टर कर रही हैं, वो दोनों बहुत हद तक सिमिलर हैं। और वो सिमिलर कैसे हैं, चाहे एक का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा हुआ हुआ, एक का एक्सपोजर ज़्यादा नहीं हुआ, एक बहुत ज़्यादा खुल गई है, एक ज़्यादा अभी तक खुली नहीं है, लेकिन एंड में जब आप वो पूरा निष्कर्ष देखते हो तो आपको ऐसा लगता है कि यार ये दोनों काफ़ी हद तक सेम है। और ये एक ही केस के अंदर किस तरीके से इंडल्ज होती हैं, कैसे एलीन जो है अलग ही एक पाथ के ऊपर निकल के चली जाती है, वो डायरेक्शन मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि राइटिंग के साथ साथ आपको ये संभालना होता है, छोटे छोटे क्यूज़ देने होते हैं, और जो डायनामिक्स है रिलेशनशिप के लिए उसके लिए मोमेंट्स क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो वो मोमेंट जब एक दूसरे के साथ होते हैं, लोनली टाइम होता है, चाहे वो फर्स्ट टाइम किस हो, चाहे कुछ और चीज़ हो, मैं आपको हल्का सा क्यू दे रहा हूँ बस, वो क्या कुछ टर्न ऑफ इवेंट्स में जाता है और एंड जब होता है तो आप एक गेसिंग वर्क के अंदर चले जाते हो और आप डेफिनेटली ये मूवी देखने के बाद मुझे बोलोगे कि इस एंडिंग का मतलब क्या है। उसके लिए हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। ये कंप्लीटली माइंड बेंडिंग हो जाती है एंड में आते आते। स्टार्टिंग में आपको लगता है बड़ा रन ऑफ द मिल कार्यक्रम चल रहा है, एक लड़की है जो मंडेन काम कर रही है, अचानक से एक और आती है जो वैसा बनना चाहती है और वैसा बनने के चक्कर में वो दोनों एक केस के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। एक मतलब समझ लीजिए लीड करती है, एक उसकी शैडो बन जाती है और एंड होते होते क्या ये शैडो और वो मर्ज हो जाते हैं कि नहीं हो जाते हैं, वो आप देखते हो इस मूवी के अंदर जिसका नाम है Eileen. काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवी है, highly recommended, go and watch it. Bye bye.